CBSE class nine to twelve के जब पेपर बनाता है या फिर ट्वेल्थ इलेवंथ के syllabus के बेस पे जितने पेपर होते हैं, चाहे आपका जेई का एग्जाम हो, नीट का एग्जाम हो, सीयूईटी का एग्जाम हो, वो सभी एग्जाम NCERT से बनाए जाते हैं। और NCERT में रिसेंटली बहुत बड़ी चेंजेस हुए हैं। NCERT ने syllabus को रिड्यूस कर दिया है, NCERT से बहुत सारे चैप्टर्स को डिलीट कर दिया गया है। कई सारे रीजन बताए गए हैं। NCERT की बहुत बड़ी अपडेट है, जिसके बाद फ्यूचर जो है पढ़ाई का बहुत बदलने वाला है। सोलह सालों बाद NCERT में कुछ चेंज आया है और बहुत बड़ा चेंज आया है, मतलब अप्रोक्स कह सकते हो थर्टी परसेंट, थर्टी थ्री परसेंट तक syllabus रिड्यूस हुआ है हर एक सब्जेक्ट का। ठीक है, तो आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं बिगेस्ट चेंज इन NCERT, किस तरह से नाइन टू ट्वेल्थ का syllabus चेंज हुआ और ये परमानेंटली हो गया है। मतलब जो ट्वेल्थ के स्टूडेंट है उन्हें कभी भी वो चैप्टर नहीं पढ़ने, वो हमेशा के लिए उन चैप्टर से बच चुके हैं। कुछ चैप्टर नाइटमेयर थे। मेरे क्या व्यूज है मैं बताऊंगा और मैं आपके व्यूज जानना चाहूंगा कि आपको कैसा लगा। हाँ, अब देखिए NCERT तो चेंज हो चुकी है, अब NCERT को ही फॉलो करते हैं नीट और जेई, बट इनको कंडक्ट करवाती है एनटीए। एनटीए ने अभी तक कोई अनाउंसमेंट नहीं किया, बिकॉज एनटीए अभी बिजी है सीयूईटी के एग्जाम लेने में, नीट के एग्जाम लेने में। मुझे बहुत उम्मीद है कि बहुत जल्द इस साल नहीं तो अगले साल ये बात आ ही जाएगी कि एनटीए ने इन एग्जाम्स के लिए भी NCERT को फॉलो कर लिया है, जो चैप्टर डिलीट हुए उनको डिलीट कर दिया गया है। और NCERT में जो चेंज आया है ये सोलह सालों के बाद आया है। पूरी वीडियो देख लेना, कहते हैं ना अधूरा ज्ञान हानिकारक होता है, आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहने वाली है। आगे बढ़ते हैं तो rationalisation of content in the text book. हुआ क्या, कोविड नाइनटीन जब आया उस टाइम हमारी एनईपी आई थी, न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई थी, जिसमें बात की गई थी कि हम रट्टाफिकेशन को कम करेंगे और पूरा ध्यान होगा हमारा कंपिटेंसी बेस्ड स्टडी की तरफ, कि बच्चे रट्टे ना मारे, बच्चे कंसेप्ट्स को समझें, है ना, पढ़ाई से डर के ना पढ़े, मजा लेके पढ़े। तो बहुत सारे चैप्टर ऐसे हैं जो कई कई बार रिपीट होते हैं तो उनकी कोई सेंस नहीं बनती, जो उन्होंने हायर क्लास में पढ़ने हैं तो लोअर क्लास में क्या क्यों पढ़ा रहे हैं हम उन्हें, या ऐसे सब ऐसे कुछ टॉपिक्स रहते हैं जो दो तीन सब्जेक्ट में कॉमन रहते हैं, तो दोनों तीनों जगह क्यों कंफ्यूज कर रहे हो बच्चों को, एक ही जगह कंफ्यूज कर लो। ये बहुत अच्छा रहा। क्या था देखिए, content of the text book have been rationalised in view of the following. क्यों? Number one, overlapping with similar content included in other subject in the same class, similar content included in the lower और higher class in the same subject, lower या हायर क्लास में है। डिफिकल्टी लेवल को देखते हुए मैं एक एग्जांपल देता हूं, एक चैप्टर है पी ब्लॉक, भाई वो समुद्र है, एक महीने एक चैप्टर खा जाता है और जब तक एंड तक पहुंचते हो स्टार्टिंग की बातें भूल जाते हैं। सच में इतना बड़ा चैप्टर है वो, बट उड़ा दिया, उड़ा दिया भाई। Content which is easily accessible to student without much intervention from teachers and can be learned by children through self learning और पीयर लर्निंग। मतलब ऐसा कंटेंट रखा गया है जो बच्चे खुद से पढ़ सके, बहुत ज्यादा दखल अंदाजी ना रहे टीचर्स की, भाई बहुत ज्यादा टीचर डिपेंडेंट होना पड़ेगा वरना दिक्कत आ जाएगी, तो ऐसा कंटेंट रखने की इन्होंने कोशिश की है। और content which is irrelevant in present context, आजकल के टाइम में उसकी कोई सेंस नहीं बनती है ना, बड़ी सारी थ्योरीज हैं जो गलत हैं वो हटा देनी चाहिए, लाइक डाल्टन एटॉमिक थ्योरी है जो बाद में जाके गलत है, हम पढ़ रहे हैं, पता नहीं क्यों नहीं हटाई, मेरे से बात नहीं की इन्होंने। चलो अब टॉपिक पे आते हैं कौन कौन से। अच्छा मैं एक बार दिखाता हूँ यार NCERT की ना, ये बुक देखो तुम, ये बुक देखो, ये NCERT की बुक है, अब ये देखो, इससे <laughs> मोटे तो सैंपल पेपर हो जाते हैं। सैंपल पेपर जो बुक वाले डालते हैं ना सैंपल पेपर की, चलो दस सैंपल पेपर है, और ये बुक है NCERT की, ये देखो, और इसमें बढ़िया से organic chemistry, redox reaction cover किया गया है। इतना बहुत रिड्यूस कर दिया गया, मतलब किताबों का जो बोझ है वो बहुत कम किया गया। क्लास इलेवंथ में नहीं, पहले हम class 12 को देख लेते हैं। class 12 में बुक वन में से, और देखो Chemistry में सबसे बढ़िया syllabus उड़ाया गया, बाकी सभी सब्जेक्ट में देखें तो बीच बीच में से टॉपिक उड़ाए गए हैं, तो थोड़ा सा मुझे मुश्किल लगता है। अब Chemistry में क्या है, सॉलिड स्टेट फुल चैप्टर उड़ा दिया, सरफेस Chemistry फुल चैप्टर उड़ा दिया, सरफेस Chemistry पढ़ने का था, सॉलिड स्टेट बहुत ज़्यादा इमेजिनेशन पे था, जनरल प्रिंसिपल रट्टा था, पी ब्लॉक भी रट्टा था, पी ब्लॉक बहुत खतरनाक चैप्टर था, उड़ा दिया। पॉलीमर्स ये आसान था यार, इसको नहीं उड़ाना चाहिए था, इसको पढ़ के मजा आता। Chemistry एवरीडे लाइफ से छोटे मोटे डॉक्टर बन सकते थे बच्चे, छोटी छोटी दवाइयों के नाम याद हो जाते थे। ये मतलब मुझे बुरा लगा, बट मेरे बुरे मानने से सीबीएसई वालों, NCERT वालों को फर्क नहीं पड़ता है, उड़ा दिया उन्होंने। अब आ जाते हैं क्लास इलेवंथ पे। इलेवंथ में उन्होंने फर्स्ट बुक में से एक चैप्टर उड़ाया है, states of matter. Second book तो बिल्कुल गायब ही कर दी है, चार चैप्टर। अच्छा, ज़्यादा वो पीछे पड़े हैं इनऑर्गेनिक के, मैंने नोटिस किया कि इनऑर्गेनिक के पीछे हाथ धो के पड़े हैं। इनऑर्गेनिक के बारे में उन्होंने शायद वो कोटा फैक्ट्री वाली वीडियो देख ली थी, अरे ये क्या है, एक्सेप्शन एक्सेप्शन में मर जाते हैं, तो उन्होंने कहा चलो हटा देते हैं एक्सेप्शन को, है ना। बायो वालों को, नीट वालों को ज़्यादा ध्यान में रखा है कि नीट वालों को ज़्यादा एक्सेप्शन नहीं याद होते, ज़्यादा न्यूमेरिकल नहीं सॉल्व होते, चलो ठीक है उड़ा देते हैं। उड़ाए हैं इन्होंने तो, मतलब ऑर्गेनिक फिर भी इन्होंने कमी उड़ाई है, ठीक है। हाइड्रोजन उड़ा दिया, inorganic S block, inorganic P block eleventh class में भी था। इन्वायरमेंटल Chemistry छोटा चैप्टर था, ये नहीं उड़ाना चाहिए था। चलो अब ये मैंने इधर बना दिया है। class 12 में पहले 16 चैप्टर थे, 16 में से 6 चैप्टर्स को उड़ा दिया गया है, 10 चैप्टर्स आपके बचे हैं। जो बचे हैं वो मैंने इस तरफ लिख दिए हैं, solution, electrochemistry, chemical kinetics, D and F block, coordination compound, haloalkane, halogen, alcohol, phenyl ether, aldehyde, ketones, carboxylic acid, amines, biomolecule. Class eleventh में बात करता हूँ तो आपके पास 9 चैप्टर बचे हुए हैं और 5 चैप्टर आपके उड़ा दिए गए हैं। तो टोटल आपके पहले 30 चैप्टर होते थे, 30 चैप्टर में से 19 चैप्टर हैं जो अभी बचे हुए हैं, 11 चैप्टर हैं जो आपके डिलीटेड हैं। अब आपको ये बात सुन के कैसा लगा आप जरूर बताना, और आप क्या चाहते हो कि नीट जेई में भी इसी साल, इसी साल मतलब 2024 से ही ये सब कुछ डिलीट हो जाना चाहिए या नहीं, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और हाँ, एक और बात आप सभी बच्चों को बताना चाहूँगा कि अगर आप प्रॉपर शेड्यूल वे में चल रहे हो तो अभी अगर आप ये वीडियो देख रहे हो मई फर्स्ट से मई सेवन तक, तो अनअकैडमी का हर एक subscription totally free of cost है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपको जिस भी कैटेगरी के लिए, आपको यूपीएससी के लिए, नीट के लिए, जेई के लिए, क्लास इलेवंथ के लिए, class 12 के लिए, किसी के लिए भी पढ़ना है, लिंक से जाओ, फायदा उठाओ, टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। और अगर आप 7 मई के बाद पढ़ रहे हो तो क्लास इलेवंथ, class 12 के स्टूडेंट्स के लिए मेरे बहुत ही लो कॉस्ट प्रोडक्ट हैं, जैसे 1750 इसका प्राइस है, ठीक है। अब इससे कम क्या होगा, और जब आप इसमें कोड लगाओगे बीपी लाइव तो ये फीस और भी कम हो जाएगी। हाँ, मैं एक बात बोलता हूँ कि अगर आप स्टार्टिंग से पढ़ते हो, जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे पढ़ते जा रहे हो बेटा, 95 प्लस लेके आने से आपको कोई नहीं रोक सकता। अगर आप ऑफलाइन में जाते हो तो इसकी 10 टाइम्स फीस होती है, मतलब 17,000, 20,000, हमारे यहाँ तो तीस-तीस हज़ार ले रहे हैं एक सब्जेक्ट के, और यहाँ पर जस्ट इतना सारे notes, DPP, Telegram channel, personally मुझसे बात कर पाओगे और डाउट क्लियरिंग सेशन है, तो सारे फायदे आप लोग उठा सकते हो। फायदा इसका, बाकी कोई फोर्स नहीं है, इस चैनल पे सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट आता रहेगा। टेलीग्राम चैनल है Bharat Panchal sir के नाम से, उसको जरूर ज्वाइन कर लेना और कहीं भी कुछ भी प्रॉब्लम फेस करो बेटा कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। बहुत जल्द मिलते हैं, ख्याल रखिए, God bless you all, please take care, जय हिंद।